मेरे पहरे देश वासियों नमस्कार कोरोना की दूसरी वेव और दूसरी वेव से हम भारत वासियों के लड़ाई जारी है दुनिया के अनेग भारत भी इस लड़ाई के दौरान बहुत बड़ी पीड़ा से गुज़रा है हम में से कई लोगों ने अपने परीजनों को अपने परीचितों को खोया है ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी पूरी संवेदना है साथियों बीते सो वर्षों में आई ये सबसे बड़ी महामारी है त्रास्दी है इस तरह की महामारी आधूनिक विश्व ने न देखी थी न अनुभव की थी इतनी बड़ी वैश्विक महामारी से हमारा देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा है कोविड अस्पताल बनाने से लेकर आई सु यू बेट्स की संख्या बढ़ानी हो भारत में वेंटिलेटर बनाने से लेकर टेस्टिंग लैप्स का एक बहुत बड़ा नेट्वर्क तयार करना हो कोविड से लड़ने के लिए बीते सबा साल में ही देश में एक नया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर तयार किया गया है सेकंड वेव के दौरान अप्रेल और मई के महने में भारत में मेडिकल ऑक्सिजन की डिमांड और कल्पनिय रुप से बढ़ गई थी भारत के इतिहास में कभी भी इतनी मात्रा में मेडिकल ऑक्सिजन की जरुरत कभी भी महसुस नहीं की गई इस जरुरत को पूरा करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया गया सरकार के सभी तंत्र नगे अक्सिजन रेल चलाई गई एर फॉर्स के विमानों को लगाया गया नव सेना को लगाया गया बहुती कम समय में लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन के प्रोड़क्शन में दस गुना से जादा बढ़ाया गया दुनिया के हर कौने से जहां कहीं से भी जो कुछ भी उपलब्द हो सकता था उसको प्राप्त करने का भर्सक प्रयास किया गया लाया गया इसी तरह जरूरी दमाओं के प्रोड़क्शन को कहीं गुना बढ़ाया गया विदेशों में जहां भी दवाईया उपलब्द हो वहां से उन्हें लाने में कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी गई साथियों कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाप लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोड़कॉल है मास्क दोगज की दूरी और बाकी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम है इनी इनी है कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशाल देश में क्या होता आप पिछले 50-60 साल का इतिहास देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में दसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था पोलियो की वैक्सिन हो स्मॉल पॉक्स जहां गाव में हम इसको चेचक कहते हैं चेचक की वैक्सिन हो है हैपिटाइटिस बी की वैक्सिन हो इनके लिए देश वास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देश वास्यों ने हमें सेवा का उसर दिया तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश सिर्फ साथ परसंड के आस्पात था साथ प्रतिशत के आस्पात था और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी है जिस रप्तार से भारत का टिकाकरण कारकम चल रहा था उस रप्तार से देश को शत प्रतिशत टिकाकरण कवरेश का लक्सा हासिल करने में करीब करीब 250開वी चालीच साल लग जाते हैं हमने इस समथ्या के समाधान के लिए कि मिशन इंद्रधनुश को लॉंज किया हमने क्या कि मिशन इंद्रधनुश के मातम से युद्सतर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है उसे वैक्षिनेशन देने का प्रयास होगा हमने मीशन मोड में काम किया और सिर्फ पांट छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज साथ प्रतिसत से बढ़कर नब्बे प्रतिसत से भी जादा हो गई साथ से नब्बे यानि हमने वैक्षिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दाइरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कही जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए कई नए टीकों का भी भारत के टीका करना भ्यान का हिस्सा बना दिया हमने इसलिए किया क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थी गरीब की चिंता थी गरीब के उन बढ़ रहे थे कि कोरोना वाइरस ने हमें घेर लिया देश नहीं दुनिया के सामने फिर पुरानी आशंकाएं घेरने लगी कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा झाल